जरहिन भारत जो है वो चाइना के विरोध के बावजूद भूटान में कहां पर सड़क बना रहा है और चार बाहर में हम लोग जो इरान का जो बंदरगा था और रेलवे प्रोजेक्ट था उससे भारत कैसे पीछे हाट गया इसको हम लोग समझते हैं तो देखिए सबसे पहल चाइना आतराज जताया था देखिए एक्चुली यहाँ पर भूटान का नीचे का जो एरिया है इसका नाम है साक्तेंग वाइल लाइफ सेंचुरी चाइना कर रहा थे कि यह मेरा है अब आप बतेए भाईया यह उसका कई से हो सकता है तो भारत सरकार ने यही पर गोहाटी से एक सड़क ले गई है जो इस साक्तेंग को होते हुए और नाचल प्रदेश के पाथ तवांग तक जाएगा अब चाइना इसका विरोत करने से भी कोई फायदा नहीं है भारत ने यहां से सड़क ले जाने का प्रस्ताव पारित कर दिया है देखिए इरान का जो चाबहार का बेल्ट होता है वो तो भारत सरकार के पास चाबहार के केवल दो ही टर्मिनल है अब जैसे यहां आपको एक टर्मिनल दिख रहा होगा यहां पर जहाजे आके लग सकती है और एक ही इस वाले बेल्ट पर टर्मिनल दिख रहा है यहां पर आके जहाजे लग सकती है तो भा चाइना जो है, इरान और चाइना में एक समझोता हुआ है, कि चाइना इरान को हमेशा मदद करता रहेगा, स्ट्रेटिक मदद करेगा, हर अंतराष्टी मामले में साथ देगा, और उसके इंफ्राइस्ट्रक्चर डेबलब करेगा, और बदले में इरान जो है, उसे सस्ते दा विया को ले ले रहा है उसके पास जो उसके लोजिस्टिक पार्क है जो वहाँ पर कंटेनर सौप है वो भी बहुत बड़े हो जाएंगे चाइना के पास हम लोगों ने इतना इन्वेस्टमेंट किया ही नहीं वहाँ पर जो बड़े सीपिंग कारगो होते हैं उन्हें छोटी जोसे खीचा जाता है जब ये बंदरगा के करीब लाए जाते हैं चूपि ये जहाज इतने बड़े होते हैं और ये बंदरगा में किस टर्मिनल की और जाएंगे ये दूसरे देस से आएवते हैं इसलिए बड़े जहाजो जो कोई इसका ऐडिया नहीं होता है तो छोटी जहाज से इने खीच कर बंदरगा तक लाए जाता है। छोटे जहाज इन्हे साइट साइट से पुस करते हैं ताकि वो अपने जगह पर जाकर एड़ेस्ट हो सकें। ये बड़ी बली जहाज ये हावर क्रास्ट या ठक जहाजों से इसे खीचा जाता है। बंदरगा पर इनको लेया कर टर्मिनल से जोड़ दिया जाता है, बांध दिया जाता है रसी के माध्यम से। रसी से बांध देने से ये हिलते डूलते नहीं है ताकि अनलोडिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो और इस टर्मिनल पर इसे लगा दिया जाएगा। जब किसी सीप को खड़ा किये जाता है तो उसका एंकर गिरा दिये जाता है। देखें आप लगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें इसमें तो जैसे पूरा है अब पाकिस्तान ने इतना P.O.K को क्या कर लिया है काट लिया है तो वहाँ पर अब उस वज़े से हम डारेक्ट अफगानिस्तान जा नहीं सकते हैं अब हम लोग को यहां से बंदरगा से जाना पड़ता है चाबहार बंदरगा से अपने मुंबई स चाबहार और चाबहार से हमको जाना पड़ता है अफगानिस्तान या सेंट्रल एसिया यहां से अब यहां से हम लोग को एक रेल बनाना था जो एरिया इरान में था और वहीं से हमको अफगानिस्तान तक ले जाना था अब यह यहां चाबहार से यह रेल जा रही थी 628 किलो कहा था तो यह आगे लेके जाना था इसको जेदान तक कई उसके आगे फिर हम लोग को डेलाराम तक लेके जाना था इसको दिया गया था 2016 में टेंडर इरकॉम को इरकॉम रेलवे का ही एक हिस्सा है उसी की एक PSU है तो उसको लगबग 1.6 बिलियन डॉलर का खर्श करना था लेकिन 2020 तक उसने एक रुपया नहीं दिया वहाँ रेलेवे लाइन बिच्छाने के लिए अब इरान पर दबाव बनना था आपके वज़े से हम अपने देश के डेवलप्मेंट वाला काम नहीं रोख सकते हैं उसका ये में एपोर्ट है और उसके बाद यहाँ से आपको रेल लाइन ले जाना है अब भारत सरकार इसी रास्ते अफगानिस्तान में जाना चाहती थी अब भारत सरकार को भी तो यहाँ गलती है actually हुआ क्या government ने अमेरिका के pressure में आ गया अमेरिका ने sanction लगा दिया था इरान के उपर कि यहां से पेटरोल को कम करो तो इंडिया पेटरोल भी लेना कम कर दिया सोची इरान से जबकि आपको पता है कि ग्वादर बंदरगा यह चाइना ने ले रखा है और यहां भी entry मार गया अब इरान का रहा है कि आज तक आपने एक भी पैसा नहीं दिया अमेरिका के दबाओ में हाला कि यहां भारत की गलती है अमेरिका ने तो भारत पर यह भी दबाओ लगा था आप रूस से S-400 मिसाइल मत खरी दिये लेकिन फिर भी हम लोग खरी दे और रूस ने भी भारत पढ़ा बनाया था कि आप काम कासा समझाओता मत किजिए अमेरिका से फिर भी हम लोग कर देंगे हम लोग की स्वतन्तर पॉलिसी रहती है लेकिन यहां भारत अमेरिका के प्र में जौइन कर ले अब लोगों को लगता है कि भारत में अपना अफगानिस्तान जाने का रूट खो दिया हाला कि अभी भी रूट मिल जाएगा लेकिन अब आप उस पर एक मेहमान की तरह रहेंगे मालिकाना हक नहीं रहेगा लेकिन हमारे हिसाब से मेल लॉस यह नहीं है मेल लॉस जो हुआ वो भारत को कि हम इंडिया से इरान पहुंच सकते थे इस चावाहर के तुरू और रेलेवे लाइन को और यहां से हम सीध सेंट्रल आइसीया तो इधर जाई सकते थे काकेसस परवत जैसे पार करते तो हमको रूस मिल जाता और यहां से सीधा कनेक्टिविट है हमारे यहां के जो अधिकारी लोग है एक बार सरकारी नोगरी हो गया अब भार में गया देश किसको फुरसत है इतना यहां पर की समझाता कट रहा है की नहीं 2016 का जो परजेक्ट है उसमें एक रूपया भी हम लोग नहीं दिये इतना बड़ा प्रॉफिट हो जाता हम लो दूसरा हर देश जैसे आपके बंदरगा पर आके पेट्रोलियम खाली करेंगे तुरत उनको पैसा चाहिए इरान जो है साथ दिन यानि दो महिने का उधार देता है क्रेडिट देता है इतना सब के बावजूद हम लोग इरान से पेट्रोलियम में कटवती कर रहे हैं यह कह अच्मी देश इजराइल हो गया या अमेरिका या यूरोप वाले हो गया वो इरान पर दबाव बना रहे हैं अब चूकि हम लोग भी उनके दोस्त है इसलिए हम लोग कुछ नहीं बोल सकते हैं इरान को अपना अस्तित बचाय रखने के लिए रूस की जरूद है और चाइन दोनों ने मिलकर उस पर बीटो कर दिया उस प्रस्ताव को रुख दिया तो इरान जो है उसके लिए भारत से जादे चाइना और रूस का साथ है और हकीकत में भी उन्हें हथियार जो देता है रूस देता है पैसे की मदद जो देता है वो चाइना कर देता है और आप तो द पाइपलाइन तुर्कमेनिस्तान से ला रहे हैं तुर्कमेनिस्तान अफगानिस्तान भारत तापी हम लोग को इरान से सीधे पाइपलाइन ले आना चाहिए यहां राजस्थान में हम लोग को बार बार इरान जाओ पेट्रोल लाओ जाओ लाओ कितना जमेला लगेगा सुचि वाला इसको उड़ा देगा तो फिर तापी पाइपलाइन वाला क्यों की है पाकिस्तान भी तो उससे यूज करेगा उसको भी तो सेटी देने पड़ेगी अंडरगाउंड लेके आए वह से तो यह सब भारत को करना चाहिए तो भारत को अपने जमेला हो रहा है इसको पेट्र में तो कोई किसी का दोस्त होता ही नहीं है हमारा फाइदा जो अब है तो ही हम दोस्त है यही अमेरिका है जो भारत पर बं मारने के लिए पर्माणू बं मारने के लिए 1970 में आया था भारत के खिलाप पाकिस्तान की और से और यही अमेरिका है जो हमारे और से खड़ा है तो तो भारत किसी भी देश को अपने इस्तिती को देखना चाहिए तो भारत में यहां तो गवाँ ही दिया यह रेलेवे प्रोजेक्ट इसी के रास्ते हम हर यूरोप के देशों में घुश सकते थे यहां हमारी लेट लतीफी ने ले डूबा पैसे तक नहीं दिये वहाँ पर आपको कोई मलिकाना हक नहीं मिलने वाला है हलाकि इरान ने कहा कि आप बाद में इसे जॉइन कर सकते हैं तो जो हुआ समझाता उसको काट दी आप बाद में क्या जॉइन करेंगा और यहां आप कहिए एक तरस से तो चाइना ने यहां भी अपने पैसे के दंपर और स्ट्र लोग गमा दिया आप इसको हम क्या कहेंगे आई होप आप इसको समझ गया होंगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैए